हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज हमारे मिथिला का खास bhaata jhamarua बनाने वाली हूँ। bhaata हम baingan को कहते हैं। तो आइए देखते हैं इसे किस तरह से बनाएं। तो आइए इसे अब हम बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए हमारा आधा किलो baingan है और jhamarua बनाने के लिए हमेशा हमें यही baingan लेना है, दूसरा baingan हमें नहीं लेना है इसके लिए। और ये आधा किलो baingan के लिए मैं यहाँ पे दो टीस्पून सरसों ली हूँ। सरसों हमें पीली सरसों ही लेनी है, जो काली वाली सरसों आती है राई, वो हमें नहीं लेना है। और मैं यहाँ चार मिर्च ली हूँ, आप मिर्च साबुत या पाउडर ले सकते हैं और मिर्च आप जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और हमें यहाँ लेना है दो टीस्पून धनिया पाउडर, नमक और हल्दी। इन सभी baingan को हमें अच्छे से धो करके और पोंछ लेना है। इसके बाद हमें इसको लंबा में ही काटना है। इसको काटने का भी एक तरीका है और इसका डंठल काट करके आप नहीं फेंकें। इसको अगर baingan का साइज़ यही है आपका भी तो आप इसे सिर्फ दो पीस करें, अगर बड़ा है तो आप baingan को तीस तीन पीस में काट सकते हैं। इसे हल्का सा हम चीरा लगाएंगे बीच से और इस तरह से देखते हुए आप देख लें इसमें कीड़ा वगैरह ना हो, लेकिन इसे पूरी तरह से काटना नहीं है, वहाँ नीचे से हमें उसे जॉइंट ही रखना है। जैसे ये देखिए, ये मैं काटी हूँ बीच से, लेकिन ये जॉइंट ही है, इसे पूरी तरह से काट करके अलग नहीं मैं की हूँ। और डंठल भी रहना, रखना ही है हमें। डंठल का भी एक बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है सब्जी में। तो इसी तरह से हमें बाकी सभी baingan को काट लेना है और अच्छे से हमें देख लेना है अंदर कि इसमें कोई कीड़ा वगैरह नहीं लगा हो। तो इसीलिए यहाँ पे इस तरह से चार टुकड़े जैसे ही आप करेंगे तो आपको baingan अच्छे से पूरा अंदर तक दिखेगा भी, लेकिन अलग हमें नहीं करना है, क्योंकि जब हम jhamarua बनाते हैं तो उसका ये बहुत ही अच्छा से एक लुक आता है इस baingan के इस तरह से काटने से। तो इसी तरह से बारी-बारी करके आप सारा baingan काट लें। अब हम मिर्ची, सरसों और धनिया पाउडर इन तीनों को मिक्स करके और थोड़ा-थोड़ा पानी बीच में डालते हुए अच्छे से हमें इसका एक पतला paste बना लेना है। इसको बहुत ज़्यादा हम गाढ़ा नहीं बनाएंगे। ये देखिए हमारा मसाला पिस चुका है और इसी तरह से आपको भी एक पतला ही paste बनाना है, क्योंकि इसी मसाले में ही हमें baingan को पकाना है, तो ऊपर से पानी देने की हमें कोई ज़रूरत ना हो, इसलिए मसाला हम थोड़ा पतला पीसेंगे।
ये देखिए हमारा baingan कट कर तैयार हो चुका है और इसी तरह से आप चेक करना है कि कहीं हमारे baingan के अंदर कोई कीड़ा नहीं हो, डंठल रहने देना है और इस सभी baingan को हमें ज्वाइंट ही रखना है, इसे अलग नहीं करना है, क्योंकि इसके डंठल का भी बहुत ही अच्छा एक स्वाद आता है। तो हमारा मसाला भी तैयार हो चुका है पीस के। तो अब हम इसके jhamarua के लिए गैस हमें ऑन कर लेना है और कढ़ाई गरम करके हमें तेल डाल लेना है। तेल मैं यहाँ सरसों का यूज़ करूँगी, क्योंकि हमारे मिथिला का जो भी खाना बनता है वो सरसों के तेल में ही बनता है। हमारी सारी सब्जियाँ सरसों के तेल में ही हम बनाते हैं, जिसका कि एक अलग ही टेस्ट और फ्लेवर होता है। तो इसीलिए मैं सरसों का तेल ही यहाँ यूज़ कर रही हूँ। अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते हो तभी कोई और तेल यूज़ करें, लेकिन अगर आप सरसों तेल यूज़ करेंगे तो उसका जो ऑथेंटिक टेस्ट है वो आपको मिलेगा। यहाँ हमें तेल में कोई भी फोरन नहीं डालना है, सिर्फ तेल गर्म हो गया तो अब मैं यहाँ baingan इसमें डाल लूँगी और थोड़ा सा इसे दो चार बार हम इसे चला देंगे और इसके साथ ही हमें यहाँ डालना है हमारा सरसों का paste. और इसी सरसों के paste में ही चूँकि हमें इसे पकाना है तो इसीलिए सरसों का paste आपने देखा कि मैं थोड़ा पतला पीसी हूँ और आपको भी सरसों का paste पतला ही पीसना है, इसी तरह जिस तरह से मैं पतला पीसी हुई हूँ। अब यहाँ हमें इसमें हल्दी और नमक डाल देना है। नमक मैं हमारे baingan के हिसाब से ली हूँ तो मैं दो छोटा चम्मच यहाँ डाली हूँ। आप नमक स्वाद के अनुसार डालें। इसे अब हमें दो चार बार सिर्फ चला लेना है और इसमें अब कोई मसाले हमें नहीं डालना है। इसे सिर्फ हमें ढक करके तेज़ आंचों पे ही दो से तीन मिनट इसे हम पकाएंगे। ये हमारा दो मिनट हो चुका है और इसे हम एक बार और ढक्कन हटा करके चला कर देख लेंगे। ये अभी अच्छी तरह से पका नहीं है, बस इसमें आप देख रहे होंगे कि हल्का सा इसका पानी जल गया है। तो इसे अभी हमें और दो से तीन मिनट तक ढक करके पकाना है। लेकिन अब हमें यहाँ ये ध्यान रखना है कि अभी तक हम तेज़ आंचों पर ही इसे पका रहे थे, लेकिन अब यहाँ हमें गैस कम कर लेना, आंच हमारा कम कर लेना है और उसके बाद इसे ढक करके अभी हम दो से तीन मिनट के लिए और पकने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट करीब हो चुका है और अब आप देख रहे हैं कि इसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है, लेकिन ये अभी भी पूरी तरह से पका नहीं है। इसको हम हल्का सा इसको प्रेस करके देख लेंगे तो हमें अभी भी इसे थोड़ा सा और पकाना पड़ेगा। तो इसके लिए हम इसे एक बार और ढक करके एक से दो मिनट के लिए पकने के लिए फिर से छोड़ देंगे। जब ये पूरी तरह से पक जाएगा तो इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अभी आप देख रहे हैं तेल तो दिखाई दे रहा है चारों तरफ से, लेकिन थोड़ा भी इसे पकना अभी और बाकी है। तो कम आंच पर ही इसे और हम दो मिनट के लिए पकाएंगे। आइए अब हम देख लेते हैं हमारा हुआ या नहीं। तो ये देखिए अब ये पूरी तरह से पक चुका है, ये हमारा हो चुका है। और यहाँ पर आपको ध्यान यही रखना कि जिस तरह से मैं हल्के से हमेशा पलटी हूँ ताकि हमारा जो baingan का हमने एक डिज़ाइन काटा था सब जॉइंट, वो खुलना नहीं चाहिए इसका। तो आप देख रहे होंगे कि हमारा एक भी baingan अब बिखरा नहीं है और सब का सब जॉइंट है। तो वही आपको भी ध्यान रखना है इसे चलाते समय। तो ये अब हमारा फाइनल हो गया। इसका कलर बहुत ही अच्छा आपको दिखाई दे रहा होगा और ये खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट होता है। तो अब हम यहाँ गैस ऑफ कर लेंगे और ये हमारा अब पक के तैयार हो चुका है। हमारा bhaata jhamarua बनकर तैयार है। इसे आप ज़रूर बनाएं और लंच या डिनर में शामिल करें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दें। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, मिथिला के किसी नए टेस्ट के साथ। अब तब तक के लिए बाय, थैंक यू।